ओके, हेलो चैटर्स, माई नेम इस रोईतायन, यूर वाचिंग रेस्ल चैटर। इसके, कुछ मैने बाद TLC से पहले, हमने देखा था कि, रोमन रेंज पर मेज इसके साथ उनके मिस्टोरास और शेमस और सिदारों मिरकर भारी पढ़ रहे थे, लेकिन तभी सैथ रॉलिंस और डीन अम्रोज ने आकर उनकी मदद करी और इस तरह से हुआ शील्ड का रियूनि इनके बाद उनका पहला मैच बुक था TLC पेपर में वहाँ पर रोमन रेंज बाहर होगा उनकी बिमारी के चलते और हमें ओरिजिनल शील्ड का मैस देखने को नहीं मिला और हम बात करें अभी की तो डीन अम्रोज को भी प्राबलम आ गई है उनके ट्रैसेप्स में जो उनक दिख रहा है क्योंकि रूमर से सामने निकल कर आ रहे हैं कि डीन हम रोज जो अपनी इंजिरी से पूरी तरह रिकवर हो जाएंगे और उसके बाद दो डबलोज में वापसी करेंगे तो भी हमें शील्ड का रिउन देखने को नहीं मिलेगा अब आपको बता दूं शील्ड क दे तो फिर जैसे के हम जानते हैं सैथ रॉल ने संडी ने अमरोज काफी अच्छे बेवी फेस है कंपनी के तो ऐसे में रोमन रेंज भी उनके साथ मिलकर कंपनी के टॉप बेवी फेस बन जाएंगे और फैंस की तरफ से हेट नहीं मिलेगे और वह भी ठीक ऐसे हमने देख तो वो शायद डॉल बली कंपनी को जादा फायदा करा सकते हैं और अगर आप भी शील्ड के रियूनेंस से पहले मुझसे ये पूछते कि क्या रोमन रेंज को अगर टॉप टैटल के पिक्चर में डाला जाए तो उन्हें हेट मिलेगी या नहीं तो मैं कहता है जी हाँ उन प्रोस डबली में अपनी वापसी करेंगे और उसके बाद फिर चीजे किस तरह से आगे प्लाइन की जाती हैं इसके लावा एक और अपडेट है मेरे पास जैसे कि अपने आज रौ में मैस जेगा रोमन रेंज और समोजो की बीच इंटर कॉंटिनेंटर चैंपरशिप के ल तुमारी उस मार का बदला भी ले लिया है तो गाइस बस आज की वीडियो यहीं तक थी उमीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगे होगी तो लाइक जरूर करना कमेंट करके बताना कि शील्ड के फ्यूचर के बारे में आपका क्या कहना है और चैनल को सब्सक्राइ कि अपडेट्स न्यूज रिमर्स और इंट्रेस्टिंग बात जानने को मिलती रहें तो सी यू गाइस इन मैं नेक्स्ट वीडियो